ब्लॉक से पैटर्न्स बनाना भाग दो पैटर्न्स विद ब्लॉक्स पार्ट टू इस वीडियो में हम सीखेंगे ब्लॉक से पैटर्न्स बनाना ब्लॉक पैटर्न्स को देख कर नियम पहचानना अपने नियम बनाकर पैटर्न्स बनाना चलिए अब देखते हैं कि अक्षे के घर में आज दिवाली के दिन क्या हो रहा है अम्मा आप क्या कर रही हो बेटा आज दिवाली है शाम को पूजा भी है इसलिए मैं कुछ मिठाईयां बना रही हूँ यम यम मिठाई मुझे बहुत पसंद है हाँ मुझे पता है अम्मा कौन सी मिठाई बना रही हो तुम्हारी पसंद के लड्डू जो ये देखो बन भी गए है अब मैं संदेश बना रही हूँ अम्मा ये क्या है बेटा संदेश पर डिजाइन बनाने के लिए ये कुछ ब्लॉक्स है इसे कैसे बनाते हैं ये देखो हम इन ब्लॉक्स में ये संदेश का मेवा भर देते हैं फिर ऐसे दबा देते हैं फिर आराम से इसको उलट कर निकाल लेते हैं अरे वाँ अम्मा इस पर तो कितना अच्छा डिजाइन बन गया है हाँ देखो ये आर्चर्स इस फूल के चारों और घूम कर एक पैटर्न बना रहे हैं जी अम्मा अब मैं बनाओं जरूर क्यों नहीं आओ हम मिलकर बनाते हैं अम्मा कैसे बने बहुत सुन्दर अब ये खाने में और भी अच्छे लगेंगे अम्मा मिठाई तो बन गई अब आप क्या करोगे अब मैं रंगोली बनाओंगी मैं भी आपके साथ रंगोली बनाओं क्यों नहीं तिवहारों में सभी को मिलकर काम करना चाहिए अम्मा मुझे बताओ क्या करना है यह देखो यह हैं कुछ रंग और यह हैं कुछ ब्लॉक्स हम ब्लॉक्स को रंग लगाकर जमीन पर इस तरह से पैटर्न्स बना सकते हैं मैं भी बनाओं? जरूर पहले मैं बना कर दिखाती हूँ फिर तुम उसे आगे बढ़ाना हाँ अम्मा अब तुम कोशिश करो इस तरह? नहीं ऐसे नहीं अक्षे पहले इस पैटर्न को देखो जो मैंने बनाया है और इसके नियम का पता लगाओ फिर उस नियम को देखकर उसे आगे बढ़ाओ तो बताओ इस पैटर्न का क्या नियम है? अम्मा आपने सिर्फ दो अलग अलग रंग के ब्लोक्स को एक के बाद एक लगाया है जैसे पहले लाल रंग फिर हरा फिर लाल फिर हरा और इसे ही आगे दोगराया है बिलकुल अब तुम इसे आगे बढ़ाओ अम्मा ऐसे? हाँ बिलकुल चलो अब इस पैटर्न को पूरा करते हैं अम्मा एक और बनाओ हाँ हाँ बनाओ अरे तुमने तो बहुत अच्छा पैटर्न बनाया हाँ मैंने इसे अपने ही नियम से तीन अलग अलग रंगों का प्रयोग करके बनाया है बहुत अच्छे कितना सुन्दर लग रहा है बाबा आकर देखो ना हमारी रंगोली कितनी सुन्दर लग रही है अरे यह आपने बनाया हाँ यह मैंने अम्मा के साथ मिल कर बनाया बहुत सुन्दर चलो अब पूजा घर में चलते हैं बाबा आप क्या कर रहे हो मैं पूजा घर को रंगों से सजा रहा हूँ कितने रंग बिरंगे पैटर्ण्स बनाए हैं आपने हाँ तुम कुछ पैटर्ण्स बनाना चाहोगे हाँ बाबा चलो बनाओ बाबा ये कैसा लगा? हम बहुत खूब पर तुम्हारे पैटर्ण्स का नियम क्या है? मैंने ये हेवाला ब्लॉक पहले लाल फिर पीला फिर लाल फिर पीले रंग से बनाया है अरे वाह ये तो बहुत अच्छा पैटर्ण्स है थांक्यू बाबा तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही आप भी ब्लॉक से इसी तरह बहुत सारे पैटर्ण्स बना सकते हैं इस वीडियो में हमने सीखा ब्लॉक से पैटर्ण्स बनाना ब्लॉक पैटर्ण्स को देख कर नियम पहचानना अपने नियम बनाकर पैटर्ण्स बनाना